दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition news में। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, यूपी जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती का विस्तृत विज्ञापन आ चुका है और सबसे बड़ा कंफ्यूजन छात्रों में सब्जेक्ट को लेके है कि वो कौन सा subject choose करेंगे। खास तौर से बीटेक, बीकॉम, बीबीए, बीसीए और एमसीए वाले जो स्टूडेंट हैं वो कौन सा subject choose करेंगे, बीए बीएससी वाले कौन सा subject choose करेंगे और क्या बीए वाले यहाँ पे साइंस और मैथ का यहाँ पे पेपर दे सकते हैं और क्या बीएससी वाले यहाँ पे भाषा का ऑप्शन चुन सकते हैं या सामाजिक विषय जो subject है उसको चुन सकते हैं। सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताने वाले हैं। सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्या है ये भी आप लोगों को बताने वाले हैं। भर्ती की सटीक जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को भर्ती से रिलेटेड हर खबर सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों इस वीडियो में हम एज के विषय में भी बात करेंगे कि कितनी एज आप लोगों की होनी चाहिए मैक्सिमम और मिनिमम, ओबीसी एससी एसटी के लिए एज कितनी होनी चाहिए मैक्सिमम और जनरल के लिए कितनी होनी चाहिए। फिलहाल दोस्तों हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर पेपर आएगा और जो B A B S C B tech M C A वाले जो बच्चे हैं वो कौन सा subject यहाँ पे चूज़ करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं और ये भी देखेंगे दोस्तों कि जो पूरा का पूरा जो नोटिफिकेशन है इसमें जो फॉर्म भरने के लिए जो योग्यता है वो क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन है वो दूर कर लेते हैं, उसके बाद बाकी चीज़ों पर आएंगे। तो सबसे जो यहाँ पे कन्फ्यूजन छात्रों के बीच में है कि जो बीए वाले जो बच्चे हैं वो कौन सा subject choose कर सकते हैं और बीटेक वाले कौन सा subject choose करते हैं, सब कुछ आप लोगों को जानकारी देने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं पेपर यहाँ पे एक होगा, एक पेपर आप लोगों का लिया जाएगा जिसके दो खंड होंगे और दो खंडों में दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो पहला खंड होगा वो सामान्य ज्ञान का होगा जो सभी शिक्षकों के लिए अनिवार्य है, चाहे आप भाषा को चुन लें या सामाजिक अध्ययन को चुन लें या गणित और विज्ञान को चुन लें, लेकिन सामान्य ज्ञान का जो पेपर है ये सभी के लिए कॉमन होगा, जिसमें जो प्रश्नों की संख्या है दोस्तों वो कुल मिला के पचास होगी और अंक भी पचास होंगे। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इन जो यहाँ पे तीन ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं इसमें से आप लोगों को कोई भी एक subject चुनना है। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को ये बता दें कि अगर आपने बीएससी ले रखी है तो बीएससी से अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप गणित और विज्ञान के शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल हैं। और दोस्तों अगर आपने बीए किया हुआ है तो अगर कोई ह्यूमैनिटीज़ के subject हैं आपके पास, मान लीजिए आपने पॉलिटिकल साइंस से बीए किया है या फिर ज्योग्राफी से किया है, हिस्ट्री से किया है, तो आप लोग सामाजिक अध्ययन के विषय को चुन सकते हैं। और दोस्तों अगर आपने बीए किया है लैंग्वेज से, चाहे वो संस्कृत हो, हिंदी हो या अंग्रेजी से हो, तो आप लोग भाषा का जो subject है वो चुन सकते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न अब भी छात्रों के बीच में है जो बिल्कुल भी क्लियर नहीं हो रहा है। मान लीजिए कोई भी यहाँ पे बीएससी का स्टूडेंट है या फिर बीटेक का स्टूडेंट है जो विज्ञान और गणित के लिए तो एलिजिबल है, क्योंकि उसने टीईटी का एग्ज़ाम गणित और विज्ञान में पास किया है, तो वो आसानी से दोस्तों गणित और विज्ञान का शिक्षक यहाँ पे बन सकता है, वो फॉर्म भी अभी अप्लाई कर सकता है। लेकिन मान लीजिए अगर गणित और विज्ञान का शिक्षक भाषा का शिक्षक बनना चाहता है तो क्या वो इसके लिए एलिजिबल है या नहीं है, ये सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न है दोस्तों जो अभी तक बना हुआ है। पूरी एलिजिबिलिटी भी आप लोगों को बताने वाले हैं क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। फिलहाल दोस्तों आप लोगों से ये कहना चाहेंगे कि गणित और विज्ञान के ऐसे शिक्षक जो भाषा लेना चाहते हैं या सामाजिक अध्ययन लेना चाहते हैं उन्हें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। हो सकता है आयोग की तरफ से थोड़ी क्लैरिटी यहाँ पे बन जाए और आपको जो भी जानकारी होगी सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड की जाएगी। फिलहाल दोस्तों आप लोगों को बता दें कि अगर आपने बीटेक किया हुआ है तो आप आराम से गणित और विज्ञान के शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल है। बीसीए किया है अगर आपने तब भी दोस्तों आप विज्ञान और गणित के शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे सिंपल बीएससी की हुई है, चाहे वो मैथ्स हो या बायो हो, तब भी आप विज्ञान और गणित के शिक्षक के लिए एलिजिबल हैं। बीए की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पे जो बीए के बच्चे हैं वो सामाजिक अध्ययन का यहाँ पे टीचर बन सकते हैं, या फिर अगर उनके पास बीए में भाषा थी तो वो भाषा का ऑप्शन भी चुन सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं बीबीए वाले जो स्टूडेंट हैं वो भी यहाँ पे सामाजिक अध्ययन के टीचर बनने के लिए एलिजिबल हैं, लेकिन अगर उन्हें गणित और विज्ञान में दोस्तों अगर उन्हें फॉर्म भरना है तो उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं बीएड में भी जो बीबीए वाले होते हैं वो कला वर्ग में ही गिने जाते हैं। और दोस्तों अगर बीकॉम की बात की जाए या एमकॉम की बात की जाए तो यहाँ पे जो बीकॉम एमकॉम वाले हैं वो भी यहाँ पे सामाजिक अध्ययन के टीचर बनने के लिए एलिजिबल हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं एमसीए वालों की, तो एमसीए वाले भी दोस्तों यहाँ पे गणित और विज्ञान के शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल हैं। अब दोस्तों देख लेते हैं न्यूनतम यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जो न्यूनतम क्वालिफिकेशन है उसके विषय में आप लोगों को नियमावली से जानकारी दे देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किसी भी विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि यानी कि सिंपल ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। वो ग्रेजुएशन की डिग्री कुछ भी हो सकती है, चाहे वो बीटेक हो, बीबीए हो, बीसीए हो, एमसीए हो। एमसीए तो खैर दोस्तों मास्टर डिग्री है, लेकिन बीए और यहाँ पे जो भी आपने ग्रेजुएशन की डिग्री की हुई है वो यहाँ पे मान्य है। साथ ही साथ में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा अगर आपके पास है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। और यहाँ पे आप लोगों को बता दें कि बीटेक यहाँ पे पचास प्रतिशत बीटेक कह रहा हूँ दोस्तों, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बीएड यानी कि आपके पास स्नातक डिग्री के साथ आपके पास बीएड होना चाहिए और बीएड अगर आपने किया है तो 50 फीसदी अंक आप लोगों के स्नातक में होने चाहिए। अगर आपने यहाँ पे बीटीसी किया है तब भी आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं और प्रारंभिक शिक्षा में अगर आपने बीएलएड किया है तब भी दोस्तों आप लोग इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि बीए या बीएससी।
Ed आपने किया है या बीए एड किया है या बीएससी एड किया है, तब भी आप लोग इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कम से कम पचास फीसदी अंकों के साथ बीए बीएससी व एक वर्षीय अगर आपने बीएड किया है विशेष शिक्षा में तब भी आप एलिजिबल हैं। और दोस्तों इसी के साथ ही साथ आप लोगों के पास जूनियर लेवल का जो टीईटी है, जिसे पेपर टू के नाम से भी जाना जाता है सी टेट में, और उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा का जो जूनियर लेवल का टीईटी है वो भी आप लोगों का उत्तीर्ण होना चाहिए। अगर आप लोग जूनियर लेवल का टीईटी आप लोगों का उत्तीर्ण नहीं है तो इस फॉर्म के लिए आप एलिजिबल नहीं हैं। अब दोस्तों देख लेते हैं कि मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए इस फॉर्म को फिल करने के लिए। तो जो एज है दोस्तों वो भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, नियमावली में साफ साफ लिखा हुआ है। ये जो भर्ती है इसकी एज यहाँ पे इक्कीस साल मांगी गई है और जो मैक्सिमम एज है जनरल कैंडिडेट के लिए वो चालीस वर्ष है। यानी कि दोस्तों विज्ञापन की तारीख ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं विज्ञापन के दिनांक को, यानी कि कल अगर आप लोग यानी कि दो मार्च को अगर आप इक्कीस वर्ष के हो रहे हैं और चालीस वर्ष से अधिक आयु के नहीं हो रहे हैं और अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, इस फॉर्म में अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों अगर बात की जाए रिजर्व कैटेगरी की, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्गों के जो रिजर्व कैटेगरी के जो हमारे छात्र हैं तो वहाँ पे दोस्तों उन्हें पाँच वर्ष का रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जा रहा है। इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो अगर आपकी उम्र इक्कीस से चालीस साल के बीच में है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी के हैं तो यहाँ पे आपकी एज अगर कल यानी कि दो मार्च तक इक्कीस साल से लेके पैंतालीस साल के बीच में है तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप लोगों को हर अपडेट सबसे पहले मिल सके। जय हिंद, जय भारत।